Hello dear students, myself Devendra Chaudhary and I welcome you online platform of Bansal Classes Odisha. तो पिछली क्लास में हमने यहाँ पर ब्रेक लिया था, अब यहीं से आगे स्टार्ट करते हैं। हम बात कर रहे थे डाइलेक्ट्रिक की। तो डाइलेक्ट्रिक बेसिकली क्या होता है, एक मटेरियल होता है और ये मटेरियल बेसिकली आपको दो चीज़ें प्रोवाइड करता है। एक तो प्रोवाइड करता है आपको सपोर्ट, आपके कैपेसिटर की प्लेट्स को सपोर्ट प्रोवाइड करता है, और दूसरा ये एनहेंस करता है कैपेसिटेंस को। तो ये दोनों काम डाइलेक्ट्रिक कर देता है। तो हमें ये कह सकते हैं कि सी जो डाइलेक्ट्रिक डालने के बाद सी डैश है वो होता है के टाइम्स ऑफ सी, ठीक है। तो के टाइम्स इंक्रीज हो जाता है। अब कईयों के मन में आ रहा होगा कि मेटल के लिए के इन्फिनिटी होता है तो उसका सी डैश इन्फिनिटी होगा। बेशक इन्फिनिटी होगा, लेकिन वो किसी काम का नहीं है। इन्फिनिटी का मतलब उस पर चार्ज इन्फिनाइट होगा, ऐसा नहीं है। आप उसको कितना भी चार्ज दो सारा चार्ज पीछे से रिलीज होता जाएगा, तो वो किसी काम का नहीं रहता, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं, Dielectric constant and breakdown voltage. इस पे भी कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं ब्रेकडाउन वोल्टेज पे। तो next topic is breakdown voltage. अब ब्रेकडाउन का मतलब क्या है? पहले पहली बात, ब्रेकडाउन वोल्टेज का मतलब क्या है? देखो, आप कोई भी कैपेसिटर लोगे तो उसको किसी सर्किट में लगाओगे। अब सर्किट में कैपेसिटर आपने लगाया है, मान लो हाई वोल्टेज आया, कैपेसिटर उड़ गया, ब्लास्ट हो गया, तो वो वोल्टेज जिस वोल्टेज पे कैपेसिटर ब्लास्ट हो जाता है वो वोल्टेज कहलाएगा आपका ब्रेकडाउन वोल्टेज, ठीक है। और ये ब्रेकडाउन वोल्टेज वो मैक्सिमम वोल्टेज है जो आप कैपेसिटर के अक्रॉस लगा सकते हैं। अब बेसिकली होता क्या है, देखो कैपेसिटर में कुछ नहीं होता, डाइलेक्ट्रिक में कुछ नहीं होता। ये जैसे कोई एक डाइलेक्ट्रिक स्लैब है, इस डाइलेक्ट्रिक स्लैब में डाइपोल्स होते हैं। डाइलेक्ट्रिक क्या रखता है अपने अंदर? Dielectric contains dipole. अब डाइपोल इसके अंदर इनफाइनाइट डाइपोल्स होते हैं और वो भी रैंडम, कोई ऐसे होगा, कोई ऐसे होगा, कोई ऐसे होगा, रैंडम अरेंज होते हैं। अब जब आप इसके ऊपर एक एक्सटर्नल फील्ड लगाते हैं, एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड लगाते हैं, तो पहली बात तो सारे डाइपोल क्या हो जाते हैं, अरेंज हो जाते हैं ऐसे, माइनस प्लस।
minus plus minus plus, like this. यहाँ पे भी ऐसे डाइपोल अरेंज हो जाएंगे, minus plus minus plus, like this, ठीक है। तो ऐसे ऐसे डाइपोल सारे अरेंज हो जाते हैं और ये डाइपोल का ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, इनके बीच का जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है ना, वो इलेक्ट्रिक फील्ड एक्सटर्नल के इलेक्ट्रिक फील्ड को कम करता है और कितना कर देता है, वन बाई के टाइम्स। अब ये चीज समझने की है कि डाइपोल में कहीं भी चार्ज इंड्यूस नहीं होता। सुनना ध्यान से, डाइपोल में चार्ज इंड्यूस नहीं होता, लेकिन अंदर एक इलेक्ट्रिक फील्ड इंड्यूस होता है। तो हम ऐसा मान लेते हैं कि यहां पर कुछ चार्ज इंड्यूस हुआ है ऐसा। हालांकि मैं फिर से कह रहा हूं, डाइपोल में चार्ज इंड्यूस नहीं होता। डाइलेक्ट्रिक में, डाइलेक्ट्रिक में क्या होता है, डाइपोल अलाइन हो जाते हैं ऐसे, और ऐसे अलाइनमेंट के कारण इनके अंदर का जो ये इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, ये electric field induced electric field होता है, ठीक है। सबका कंबाइन इलेक्ट्रिक फील्ड, ये इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड होता है। हाँ, और ये इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड एक्सटर्नल को कम करता है और अंदर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड कितना कर देता है, ई एक्सटर्नल बाय के, ठीक है। हाँ, तो कोई चार्ज इंड्यूस नहीं होता, लेकिन आपको क्वेश्चन में हमेशा पूछा जाएगा कि डाइलेक्ट्रिक की इस, हम्म, स्लैब पे या फिर इस सरफेस पे कितना चार्ज इंड्यूस हुआ है। तो ये एक तरह से नोटेशन सा ले लेते हैं वो लोग कि अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड इंड्यूस हुआ है, it means there are something charge induced here. Exactly यहाँ चार्ज को इंड्यूस नहीं होता। तो आप इसको मिसकंसेप्ट में, कंसेप्शन में मत ले लेना कि चार्ज इंड्यूस ही नहीं होता तो हम क्यों निकालें। नहीं, अगर उसने कहा है कि कितना चार्ज इंड्यूस हुआ है तो वो बेसिकली ये जान के ही कह रहा है कि अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड इंड्यूस हुआ है, उसके करस्पॉन्डिंग अगर होता तो कितना चार्ज इंड्यूस यहाँ पे होता, ठीक है। अच्छा, ये तो रही एक बात। दूसरी बात, अब क्या होता है जब ये अलाइन हो चुका है डाइपोल ऐसे, यहाँ माइनस यहाँ प्लस, अब इस प्लस चार्ज पे तो फोर्स लगेगा आपका फॉरवर्ड, आगे की तरफ, कितना लगेगा, क्यू ई एक्सटर्नल, ठीक है। खुद के इलेक्ट्रिक फील्ड का खुद भी फोर्स नहीं लगता, किसका लगता है, एक्सटर्नल का। और इस पे लगेगा पीछे, कितना लगेगा, क्यू इंटू ई एक्सटर्नल। अब इस डाइपोल पे नेट फोर्स तो जीरो है, तो डाइपोल कहीं नहीं जाएगा, पहली बात। तो मैंने कहा था ना चार्ज कहीं इंड्यूस नहीं होगा, लेकिन हम ऐसा मानते हैं कि यहाँ चार्ज इंड्यूस हुआ होगा, तभी तो अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड इधर इंड्यूस हुआ है, तो ऐसा मान लेते हैं। तो इस डाइपोल पे नेट फोर्स तो जीरो है, बट डायपोल में टेंशन तो आई, डायपोल में टेंशन, डायपोल खींचा नहीं खींचा? अगर डायपोल में टेंशन आई है, अब आप इस इलेक्ट्रिक फील्ड को बढ़ाते जाएँगे बढ़ाते जाएँगे तो एक इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसा आएगा जिस इलेक्ट्रिक फील्ड पे ये डायपोल यहाँ से टूट जाएगा। और टूटने के बाद क्या होगा, ये पॉजिटिव चार्ज फुल इधर चले जाएँगे, नेगेटिव चार्ज फुल इधर आ जाएँगे, और नेगेटिव चार्ज फुल इतने इधर आ जाएँगे कि ये जो आपका डाई-, डाइलेक्ट्रिक है ये सिंपल एक कंडक्टर की तरह बिहेव करना शुरू कर देगा। और कंडक्टर मतलब आपने क्या कर दिया, शॉर्ट सर्किट। कंडक्टर मतलब फुल चार्ज, जितना दे वो ले लेगा। तो अब अंदर अगर डाइपोल टूट गया तो अंदर चार्ज फ्री हो गए, ये फ्री हो गया, ये फ्री हो गया, तो अब आराम से चार्ज इधर जाएँगे, ये ये ये। अब इस डाइलेक्ट्रिक का कोई मतलब नहीं है। जब ये टूट जाता है अंदर से, तब इस कंडीशन को कहते हैं ब्रेक डाउन। क्या कहते हैं? ब्रेक डाउन, ठीक है। और ये ब्रेकडाउन किससे रिलेटेड है? ब्रेकडाउन एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड, इसकी खुद की स्ट्रेंथ और बीच का सेपरेशन कितना है उस पे डिपेंड करता है। कैसे डिपेंड करता है तो वो देखते हैं। तो जैसे आपने क्या किया कि ये एक, अ, कैपेसिटर था और इसके बीच में आपने एक, अ, ये लगा दिया आपने क्या, एक डाइलेक्ट्रिक। और अब आपने क्या किया कि इसके एक्सटर्नल एक वोल्टेज लगाया। क्या लगाया? एक्सटर्नल एक वोल्टेज। तो आपने इसको पॉजिटिव चार्ज दिया, इसको नेगेटिव चार्ज दिया, तो अंदर एक इलेक्ट्रिक फील्ड आया ऐसा एक्सटर्नल। तो यहाँ पर, यहाँ से लेके यहाँ तक मान लो एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड ही है, तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना आया, ई इंटू डी। इसका मतलब आपने इसके अक्रॉस एक ई इंटू डी का वोल्टेज लगा रखा है इस डाइलेक्ट्रिक के अक्रॉस। कितना पोटेंशियल, ई इंटू डी। अब जैसे जैसे आप ये डेल्टा we या फिर इसको हम कहते हैं डायरेक्ट we है तो वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस, लेकिन हम वोल्टेज कह देते हैं क्योंकि हम एक्चुअली क्या करते हैं, अ, इसके अक्रॉस बैटरी लगाते हैं, तो बैटरी का हम, अ, वोल्टेज ही डिफाइन करते हैं। तो V equals to E into D, ठीक है। ई कौन सा, एक्सटर्नल। अब जैसे जैसे V बढ़ेगा E बढ़ेगा, और जब E बढ़ेगा तो, तो जैसे जैसे V बढ़ेगा E बढ़ेगा, और E बढ़ेगा तो अंदर डाइपोल पे टेंशन बढ़ेगी।
और डाइपोल पे टेंशन बढ़ेगी तो डाइपोल टूटना शुरू करेगा, और जिस इलेक्ट्रिक फील्ड पे टूट जाएगा, जिस इलेक्ट्रिक फील्ड पे टूट जाएगा उस इलेक्ट्रिक फील्ड को कहते हैं Dielectric strength. क्या कहते हैं? तो अब हम नई एक हेडिंग बता देते हैं आपको, dielectric strength. Dielectric strength is the electric field, is basically an electric field, external electric field at which dipole या फिर dielectric breaks down, breaks down. तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड, अब आप देखो V बढ़ा रहे हो, V basically क्या है, आपने एक बैटरी लगा रखी है और सिंपली कुछ नहीं है, ठीक है ना। V को बढ़ाते जाओगे तो अंदर ये इलेक्ट्रिक फील्ड ये बढ़ता जाएगा, और जिस इलेक्ट्रिक फील्ड पे टूट जाएगा उस इलेक्ट्रिक फील्ड को क्या कहते हैं, Dielectric strength. तो Dielectric strength की यूनिट भी क्या होगी, न्यूटन पर कूलम। तो अब टूट गया, किस वोल्टेज पे टूटा, ब्रेकडाउन वोल्टेज पे, तो इसको कहते हैं BV, breakdown voltage. Breakdown voltage किसके बराबर होगा भाई, V voltage तो E इंटू डी होगा ना, और जिस इलेक्ट्रिक फील्ड, देखो वोल्टेज किसके बराबर, E इंटू डी। अब वोल्टेज बढ़ा के आपने इतना बढ़ा दिया कि वो टूट गया, तो वोल्टेज बन गया ब्रेकडाउन वोल्टेज, और इलेक्ट्रिक फील्ड बन गया आपका dielectric strength, dielectric strength into D, ठीक है। तो breakdown voltage equals to dielectric strength into बीच का सेपरेशन डी। तो ब्रेकडाउन वोल्टेज किस पर डिपेंड करेगा, Dielectric strength पे, और Dielectric strength किस पर डिपेंड करती है, Dielectric strength मटेरियल की property, it depends on material. Dielectric strength किस पर डिपेंड करती है, मटेरियल पे, ये मटेरियल की प्रॉपर्टी है, ठीक है। टेम्परेचर पे डिपेंड कर सकती है, उसका मैं कुछ नहीं कह सकता, ठीक है, लेकिन Dielectric strength शेप पे डिपेंड नहीं करती, डायमेंशन पे डिपेंड नहीं करती, ब्रेकडाउन वोल्टेज डायमेंशन पे डिपेंड करता है, डी आ गया ना यहाँ पे, ठीक है। तो this is what breakdown voltage means. जिस वोल्टेज पे डाइलेक्ट्रिक फट गया वो है ब्रेकडाउन वोल्टेज, और वो वोल्टेज किसके बराबर होगा, अंदर electric field into separation D, और वो इलेक्ट्रिक फील्ड जब फटेगा तब वो इलेक्ट्रिक फील्ड जाना जाता है Dielectric strength के बराबर। तो जैसे मान लो सिंपली कि मान लो एक डाइलेक्ट्रिक है जिसका ये सेपरेशन है आपका, सपोज ये ले लो टेन एम एम, और इसकी Dielectric strength आपको दी हुई है, सपोज कितनी ले लें, 500 न्यूटन पर कूलम। अच्छा, इसकी Dielectric strength 500 का मतलब क्या है कि इसके अक्रॉस आप 500 न्यूटन पर कूलम का इलेक्ट्रिक फील्ड लगाओगे तब तक नहीं फटेगा। 501 लगा दिया फट जाएगा, 500 इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दो तब तक ये नहीं फटेगा। तो ब्रेकडाउन वोल्टेज कितना होगा? तो ब्रेकडाउन वोल्टेज होगा 500 इंटू दस बटे एम एम मतलब हज़ार, तो कितना आया? 5, मतलब 5 वोल्ट की आप एक्सटर्नल इसके अक्रॉस बैटरी लगा सकते हो। 6 वोल्ट लगाते ही, 6 वोल्ट लगाते ही ये इलेक्ट्रिक फील्ड कितना हो जाएगा अंदर? ये हो जाएगा 6 वोल्ट लगाते कितना हो गया? छः बटे दस कितना हो गया? 600। ये तो 500 पे फट रहा है, 600 पे आराम से फट जाएगा। तो ये मतलब है Dielectric strength का। अब एक क्वेश्चन इस पे कैसे पूछे जाएंगे वो देखते हैं अपन। तो मार्केट में आप जब भी जाओगे डायल, डाई ये क्या कहते हैं कैपेसिटर खरीदने के लिए, तो उस पर मार्किंग लिखी होती है ऐसे 4 माइक्रोफैरेड, साइड में लिखा होगा 220 वोल्ट, तो उसका ब्रेकडाउन वोल्टेज कितना है? 220 वोल्ट, ठीक है। अब आपको बीच की सेपरेशन दे देगा तो आप Dielectric strength भी निकाल पाओगे। तो ऐसी आपको मार्किंग उस पर दी रखी है, हर्ट्ज भी देते हैं साथ में, 50 हर्ट्ज पे काम करता है ये, तो ये सब दिया रहता है। अब क्वेश्चन कैसा आएगा इसमें? क्वेश्चन will be like कि पहला सिंपल क्वेश्चन तो अब मैंने अभी करवा दिया तुमको कि Dielectric strength दी है, डी दिया हुआ है, तो उसका ब्रेकडाउन वोल्टेज बताओ। अब दूसरा क्वेश्चन ऐसे आएगा कि दो कैपेसिटर दिए हुए हैं आपको और दोनों ऐसे सीरीज में जुड़े हुए हैं, इसका ब्रेकडाउन वोल्टेज है 4 वोल्ट, क्या है ब्रेकडाउन वोल्टेज 4 वोल्ट, इसका ब्रेकडाउन वोल्टेज है 10 वोल्ट और इसका कैपेसिटेंस है 6 माइक्रोफैरेड और इसका है 3 माइक्रोफैरेड और दोनों ऐसे सीरीज में जुड़े हुए हैं। अब आपको बताना है कि find breakdown voltage of this system, इस सिस्टम का ब्रेकडाउन वोल्टेज कितना होगा, ठीक है। तो ऐसा तो है नहीं कि भाई हमें तो दोनों चाहिए एक साथ, एक भी फटा तो सिस्टम गया, ये फटा सिस्टम गया, ये फटा सिस्टम गया, कोई भी नहीं फटना चाहिए। तो सिस्टम का ब्रेकडाउन वोल्टेज एक होता है कि जिसपे दोनों सस्टेन कर जाएं। अब वो कैसे निकालें? सिस्टम का ब्रेकडाउन वोल्टेज निकालना है।
अब इसका ब्रेकडाउन वोल्टेज कितना है? चार वोल्ट। मतलब इस कैपेसिटर के अक्रॉस आप मैक्सिमम कितना वोल्टेज का बैटरी लगा सकते हो? चार। ठीक है, तो इस पे मैक्सिमम चार्ज कितना आ सकता है? चलो क्यू मैक्स देखते हैं दोनों का। इस पे मैक्सिमम चार्ज, ये प्रोसीजर है सिंपल, इस पे मैक्सिमम चार्ज कितना आएगा? 24 माइक्रोकूलम। इस पे maximum charge ten into three thirty microcoulomb. अब एक बात याद करो कि ये दोनों सीरीज में है और सीरीज में चार्ज क्या रहता है? सेम। यहां से चार्ज तो सेम रहेगा। In series charge will be same. देखो फिर से देखो, इसका मैक्सिमम इसके अक्रॉस लगा सकते हो चार वोल्ट, तो इस पे मैक्सिमम आ सकता है ट्वेंटी फोर, इस पे मैक्सिमम आ सकता है थर्टी। अब पहली बात तो ये कि इस पे ट्वेंटी फोर जा नहीं रहा है, आ सकता है, इस पे थर्टी आ सकता है, ठीक है। और ये दोनों सीरीज में हैं तो दोनों में चार्ज सेम रहेगा। अब सोचो इधर से चौबीस आ रहा है तो इस पे चौबीस आ सकता है मैक्सिमम, कोई दिक्कत नहीं है। इस पे तीस मैक्सिमम आ सकता है, इधर से चौबीस आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मान लो इधर से पच्चीस आ गया तो ये उड़ जाएगा, ये बच जाएगा। तीस आ गया, ये उड़ जाएगा, ये बच जाएगा। इकतीस आ गया, दोनों उड़ जाएंगे। और बेसिकली पहले जिधर करंट जाएगा पहले वो उड़ेगा। अब क्यू मैक्स आपने निकाल लिया, तो सेफ कितना चार्ज इसमें एंटर कर सकता है? दोनों में जो छोटा होगा वही सेफ होगा। पच्चीस कर दिया तो ये उड़ जाएगा, तो चौबीस रख लो। सेफ कितना है? चौबीस। तो सेफ चार्ज चौबीस को एंटर करवा दो, तो चौबीस अंदर एंटर कर देगा। और अब आप इन दोनों का सी इक्विवेलेंट निकाल लो, तो चौबीस equal to C equivalent into V. भाई क्यू क्या होता है? सी वी है ना। क्यू आपने सेफ कितना एंटर करवाया? चौबीस। सी इक्विवेलेंट निकाल लो। और ये वी कौन सा है? वी है इसके अक्रॉस आप जो बैटरी लगाओगे ना वो वी है, ऐसी। तो चार्ज चौबीस एंटर कर रहा है, चौबीस equal to C equivalent into V. तो ट्वेंटी फोर बराबर सी इक्विवेलेंट कितना होगा? दोनों सीरीज में जुड़े हुए छत्तीस अठारह बटे नौ दो, कितना होगा? दो। तो टू सी इक्विवेलेंट हो गया इंटू we. तो यहां पर वी कितना आया? बारह। तो बारह वोल्ट ये आप बैटरी लगा सकते हो। बारह से ज्यादा लगाते ही आपका ये उड़ जाएगा पहले सबसे, उसके बाद ये उड़ जाएगा, ठीक है। तो आप बारह का लगा लो, दोनों काम करेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी।
क्लियर है यहाँ तक? तो इस तरीके से ब्रेकडाउन वोल्टेज निकाले जाते हैं। अब देखो आप जब 12 लगाओगे ना यहाँ पे तो कितना चार्ज फ्लो करेगा? जब 12 लगाओगे तो 24 ही चार्ज फ्लो करेगा और 24 इसको मिल जाएगा और इसको भी 24, ये 24 पे नहीं फटेगा, ये किस पे फटेगा? 30 के ऊपर जाते ही, तो दोनों सस्टेन कर जाएंगे। तो ये सिस्टम का वोल्टेज है, क्या आप 12 से ऊपर नहीं लगाएंगे। चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं। तीन कैपेसिटर ऐसे दे रखे हैं, ये है 4 माइक्रोफैराड और इसका ब्रेकडाउन वोल्टेज है 10, ये है 12 माइक्रोफैराड और इसका ब्रेकडाउन वोल्टेज है 6, और ये 6 माइक्रोफैराड और इसका ब्रेकडाउन वोल्टेज है 8। ठीक है, अब आपको वही पूछा है, find breakdown voltage of system, find BV of system. चलो ट्राई करो, ट्राई करो, स्क्रीन को पॉज करो, ट्राई करो। चलो अब देखते हैं अपन। सबसे पहले सब पे मैक्सिमम चार्ज निकाल लो। इस पे मैक्सिमम कितना आ सकता है? दस इंटू चार चालीस। इस पे मैक्सिमम छः इंटू बारह बहत्तर। इस पे eight into six forty eight. तो सबसे कम चार्ज कौन सा है? फोर्टी। फोर्टी पे ये जिंदा रहेगा, ये भी रहेगा और ये भी रहेगा। तो Q max equals to C equivalent into V breakdown voltage. Q max is forty और सी इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा? One by four, one by twelve और वन बाई सिक्स कितना होगा? दो। इसका सी इक्विवेलेंट आएगा टू, I think to आएगा। हम्म, इसका सी इक्विवेलेंट टू है तो टू इंटू we, तो वी कितना आया? ट्वेंटी वोल्ट। तो आप यहाँ पर जो एक्सटर्नल बैटरी लगा सकते हैं वो कितने के लगा सकते हैं? मैक्सिमम ट्वेंटी। ठीक है, ट्वेंटी से थोड़े ज़्यादा होता है ये भी फट जाएगा। सबसे पहले ये फटेगा और सर्किट ब्रेक हो जाएगा, फिर कोई मतलब नहीं है। क्लियर है यहाँ तक? तो ये थी चर्चा ब्रेकडाउन वोल्टेज की। तो ऐसे ही आपको सॉल्व करना है, सिस्टम का ब्रेकडाउन वोल्टेज निकालना है। अब एक क्वेश्चन मैं देता हूँ आपको, आप उसे सॉल्व करें।
तो ये क्वेश्चन है आपके सामने, ये एक कैपेसिटर है, ये दूसरा कैपेसिटर है। ये capacitor six microfarad, breakdown voltage चार वोल्ट, थ्री, ब्रेकडाउन वोल्टेज दस, चार माइक्रोफैरेड बारह, छः, ब्रेकडाउन वोल्ट दस, छः और आठ। तो अब आपको बताना है कि इस सिस्टम का breakdown voltage, find breakdown voltage of system, और इसका आंसर आप मुझे बताएँगे निकाल के, ऐसा हम उम्मीद करता है तुमसे। चलिए, सो ये ब्रेकडाउन वोल्टेज की बातें थी, बातें हैं, बातों का क्या। चलिए अब देखते हैं कि चलिए आज के लिए इतना काफ़ी है, देखते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। Thank you.